Hello students, I hope कि आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छे से चल रही होगी। अभी तक हमने इकोलॉजी के पार्ट में Important Question Series को कंप्लीट किया है और अब हम यहाँ पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे इकोलॉजी से। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की क्या इंपॉर्टेंस है ये मैं आपसे पहले भी डिस्कस कर चुकी हूँ। जितना एनसीईआरटी को रीड करना इंपॉर्टेंट है उतना ही प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना भी इंपॉर्टेंट है, बिकॉज प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की लैंग्वेज को चेंज करके ही पूछ लिया जाता है, उसी क्वेश्चन को मॉडिफाइड करके दोबारा पूछ लिया जाता है और कई सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि फ्रिक्वेंटली रिपीट भी हुए हैं। तो हमारे लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को बार-बार देखना, उन्हें सॉल्व करना और ये देखना कि कौन से टॉपिक से हमारा क्वेश्चन नहीं सॉल्व हुआ है तो उस टॉपिक को जाकर दोबारा रीड करना ये बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर हमने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में 2013 से लेकर और 2021 तक के क्वेश्चंस इंक्लूड किए हैं। तो यहाँ पर हम सबसे पहले ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन के क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करेंगे, फिर उसके बाद इकोसिस्टम के, then biodiversity, then environmental issue और फिर लास्ट में 2021 के क्वेश्चंस ऐड किए गए हैं। तो यहाँ हो सकता है कि ये वीडियो आपके पार्ट वन और पार्ट टू में हो, क्योंकि नंबर ऑफ क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा हैं। तो हम इसे पहले पार्ट वन में कंप्लीट करेंगे, जिसमें आई थिंक आपके दो चैप्टर यहाँ पे कंप्लीट हो जाएंगे और रिमेनिंग आपका पार्ट टू जो होगा उसमें रिमेनिंग जो क्वेश्चन होंगे वो आपके उसमें कंटिन्यू रहेंगे। तो स्टार्ट करते हैं यहाँ पर 2013 के क्वेश्चन से और ये ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन से है। तो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, एक जीव वैज्ञानिक के खलियान में चूहों की समष्टि का अध्ययन किया, उसने पाया कि औसत जन्म दर 250 है। तो यहाँ पे लिख लेते हैं जन्म दर। देखिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसको कई बार पूछ लिया भी गया है, इसी को मॉडिफाइड करके। तो जन्म दर 250 है, औसत मृत्यु दर, अगर मृत्यु दर की बात करें तो मृत्यु दर है यहाँ पर 240, अप्रवासन दर है 20, यहाँ पर अप्रवासन दर है, अप्रवासन दर है 20 और उत्प्रवासन दर है, उत्प्रवासन दर है 30। तो शुद्ध वृद्धि कितनी है? यहाँ पे जो शुद्ध वृद्धि है समष्टि की वो आपको बतानी है। तो समष्टि की शुद्ध वृद्धि कितनी होगी? यहाँ पर हमें समष्टि की शुद्ध वृद्धि को बताना है, शुद्ध वृद्धि। जब भी ऐसे क्वेश्चन आ जाए, वैसे तो आपके लिए भी आसान होगा, यहाँ पर ज़्यादा कुछ फॉर्मूला वगैरह पुट करने की जरूरत नहीं, आप वैसे भी लगा सकते हो। सिंप्लीफाई तरह से एनसीईआरटी में समझाया हुआ है कि किस तरह से इस क्वेश्चन को सोल्व करना है। तो यहाँ पर सिंपली हम क्या करेंगे, जन्म दर दिया हुआ है तो जन्म दर, जन्म दर प्लस यहाँ पे आ जाएगी आपके अप्रवासन दर, अप्रवासन दर, अप्रवासन दर। तो जन्म दर और अप्रवासन दर यहाँ पे 250 प्लस 20 दी हुई है, तो ये हो गए आपके 270। उसी तरह से हम उत्प्रवासन दर और मृत्यु दर को काउंट करेंगे, दोनों को साथ साथ काउंट करेंगे। तो मृत्यु दर, मृत्यु दर और उत्प्रवासन दर, उत्प्रवासन दर, तो ये हो जाती है आपके 240 और प्लस 30, तो यहाँ पे ये हो गई 270। अब आपको नेट ग्रोथ निकालनी है यहाँ पर, तो नेट के लिए आप क्या करोगे, 270 माइनस 270 करोगे तो ये आ रहा है आपके जीरो। तो यहाँ पे नेट ग्रोथ कितनी है, जीरो है। जिस समष्टि की हम बात कर रहे हैं उस समष्टि में नेट ग्रोथ जीरो है, तो आपका आंसर आ जाएगा यहाँ पे सेकंड। 2013 का नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसमें पत्तियां कांटों में रूपांतरित हो जाती हैं? पत्तियां कांटों में रूपांतरित हो जाती हैं तो नागफनी में, गुलाब में, सिट्रस में और पिस्टिया में। यहाँ पर नागफनी, नागफनी के अंदर पत्तियां कांटों में रूपांतरित हो जाती है, नागफनी में पत्तियां कांटों में रूपांतरित हो जाती हैं। आगे क्वेश्चन है, जिस प्रकार एक व्यक्ति गर्मी के मौसम में गर्मी से बचने के लिए दिल्ली से शिमला जाता है, उसी प्रकार साइबेरिया और अन्य अत्यधिक ठंडे उत्तरी प्रदेश प्रदेशों से हजारों प्रवासी पक्षी किस ओर जाते हैं? पहला है पश्चिमी घाट, दूसरा है कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान और दूसरा है मेघालय और चौथा दिया हुआ है केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान। हम सभी को पता है कि हर साल यहाँ पर जब दिसंबर का महीना आता है तब भरतपुर में केवलादेव अभ्यारण्य में कई सारे प्रवासी पक्षी आते हैं। तो उदाहरण यहाँ पे क्या होगा, फोर्थ। उदाहरण नहीं, आंसर यहाँ पे फोर्थ रहेगा। आगे 2015 का क्वेश्चन है, ये ग्राफ दिया हुआ है, इस ग्राफ में एक घास मैदान में शाकाहारियों की दो समष्टियां हैं। एक घास का मैदान है और उसमें शाकाहारी की दो समष्टि है, ए और बी। इसमें होने वाले परिवर्तन को बताया गया है, इन परिवर्तनों का संभावित कारण क्या है।
पहले तो आप परिवर्तन देख लीजिए। आप देख रहे हैं कि यहाँ पर ये इसकी वृद्धि, इस समष्टि की यहाँ पे आप देख रहे हो ये ग्रो कर रही है और ये यहाँ पहुंच रही है। इसी के साथ साथ ये समष्टि यहाँ पर थी और इसका ग्राफ नीचे की तरफ जा रहा है। तो ये क्या बता रहा है कि समष्टि ए ने समष्टि बी के सदस्यों का उपभोग कर लिया। सेकंड है, इस आवास में दोनों पादप समष्टियां घट गई हैं। और तीसरा दिया हुआ है, भोजन के लिए समष्टि ए की अपेक्षा समष्टि बी अधिक सफलतापूर्वक सक्षम है। और फोर्थ ऑप्शन दिया है, समष्टि बी की अपेक्षा समष्टि ए ने अधिक संतति उत्पन्न की है। एक एक करके हम चारों ऑप्शंस पर एक बार देख लेते हैं, फिर उसके बाद हम आंसर पे आएंगे। तो फोर्थ दिया हुआ है, नीचे से स्टार्ट करते हैं, समष्टि बी की अपेक्षा समष्टि ए ने अधिक संतति उत्पन्न की। देखिए यहाँ पर ए का जो ग्राफ है ये नीचे की तरफ जा रहा है, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। अगर इसने ज्यादा समष्टियां उत्पन्न की होती तो इसका ग्राफ ऊपर की तरफ एक्सेलरेट करता, लेकिन ऐसा यहाँ पे नहीं है, तो ये तो होगा नहीं। थर्ड की तरफ आते हैं, भोजन के लिए समष्टि ए की अपेक्षा समष्टि बी अधिक सफलतापूर्वक सक्षम है। और यहाँ पे ऐसा ही दिखाई दे रहा है कि ये पूरा का पूरा एक लैंडस्केप है, पूरा एक एरिया है जहां पर दो समष्टि है, समष्टि ए है और समष्टि बी है। तो हम देख रहे हैं कि यहाँ पर हमें किस में एक्सेलरेशन देखने को मिल रहा है, समष्टि बी में। समष्टि बी अधिक यहाँ पे सक्षम है, इसीलिए इसका ग्राफ ऊपर की तरफ जा रहा है और इसीलिए ये अपनी पॉपुलेशन में ग्रोथ कर रहा है। लेकिन समष्टि ए की बात करें तो यहाँ पर इसका ग्राफ नीचे की तरफ जा रहा है, इसका मतलब यह इंफीरियर है एज कंपेयर टू समष्टि बी। तो यहाँ पे ये सही लग रहा है। आगे भी देखेंगे, इस आवास में दोनों पादप समष्टियां घट गई हैं, ये गलत है। और समष्टि ए ने समष्टि बी के सदस्यों का उपभोग कर लिया है, ये भी रॉन्ग है। तो आपका करेक्ट यहाँ पे आंसर है थर्ड। अब हम क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। निम्नलिखित में से किस पारस्परिक क्रियाओं में दोनों संगी प्रतिकूल रूप से प्रभावित होते हैं? ऐसी कौन सी पारस्परिक क्रिया है जिसमें भाग लेने वाले दोनों व्यक्ति प्रभावित होते हैं, दोनों ही यहाँ पर प्रभावित होंगे? तो पहला है परजीविता, दूसरा है सहोपकारिता, तीसरा है स्पर्धा और चौथा है परभक्षण। तो स्पर्धा जिसे हम कंपटीशन कहते हैं, जिसमें भाग लेने वाले दोनों ही मेंबर नुकसान में ही रहते हैं, इसीलिए कंपटीशन कभी भी अच्छा नहीं होता है। तो यहाँ पे आपका आंसर आ जाएगा थर्ड। अब आपके 2016 का क्वेश्चन है, पत्तियों का कार्य करने वाले चपटे हरे अंग में रूपांतरित तने को क्या कहा जाता है? चपटे हरे रंग में रूपांतरित है और पत्तियों का कार्य करता है।
पहला ऑप्शन दिया है पर्णाभ वृंत, दूसरा है पर्णाभ स्तंभ, तीसरा है शल्क और चौथा है पर्णाभ पर्व। तो जब पत्तियों की तरह कार्य करना शुरू हो जाता है तो यहाँ पर यह तने, ये रूपांतरित तना है, तो इसे हम क्या कहेंगे? पहला ऑप्शन है पर्णाभ वृंत, ये नहीं होगा, पर्णाभ स्तंभ ये ही होगा। तो पर्णाभ स्तंभ ही एक रूपांतरित है और ये पत्ती में रूपांतरित हो जाता है और ये पत्ती की तरह कार्य करता है। स्पर्धी अपवर्जन गोस का नियम, देखिए जब हम स्पीशीज इंटरेक्शन पढ़ते हैं, जातियों के मध्य अंतर क्रिया को पढ़ते हैं, तो उसमें लास्ट टॉपिक आता है आपके कंपटीशन का, और वो काफी इंपॉर्टेंट है। उसमें गोस का अपवर्जन नियम दिया हुआ है, मैकआर्थर का लॉ दिया हुआ है, तो वो अपने आप में काफी इंपॉर्टेंट है। और ऐसा भी देखा जा रहा है कि पिछले चार पांच सालों में कंटिन्यू वहीं से क्वेश्चन आ रहा है, गोस से आ रहा है, अपवर्जन से आ रहा है, इसके अलावा एक्सक्लूजन इंक्लूजन जो भी थियोरी उसमें दी गई है वहीं से क्वेश्चन बन के आ रहा है, तो वो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। जब आप एग्जाम में जाएं तो नीट में एनसीईआरटी का ये जो आपका पैराग्राफ है स्पीशीज इंटरेक्शन वाला, जातियों के मध्य अंतरक्रिया, इसको आप जरूर पढ़ के जाएं, ये आपका इकोलॉजी का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। और इस बार भी अगर 2021 की बात करें तो दो, दो से तीन क्वेश्चन इसी में से ही बने हैं, तो ये हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट पार्ट है। बाकी इसके ऑप्शन देख लेते हैं कि स्पर्धी अपवर्जन अब गोस के नियम क्या कहता है। समान संसाधनों के लिए स्पर्धा उस स्पीशीज को अपवर्जित कर देती है जो भिन्न प्रकार के भोजन पर जीवित रह सकती है। कोई भी दो स्पीशीज एक ही निके में असीमित अवधि के लिए नहीं रह सकते क्योंकि सीमाकारी संसाधन समान ही होते हैं। तीसरा है, अपेक्षाकृत बड़े आकार के जीव स्पर्धा द्वारा छोटे जंतुओं को बाहर निकाल देता है। फोर्थ है, अधिक संख्या में पाए जाने वाली स्पीशीज स्पर्धा द्वारा कम संख्या में पाए जाने वाली स्पीशीज को अपवर्जित कर देती है। देखिए यहाँ पर संख्या की बात हो रही है, संख्या के आधार पर अपवर्जन नियम नहीं दिया गया है। यहाँ पे आकार की बात हो रही है, आकार के आधार पर भी स्पर्धी अपवर्जन का नियम नहीं दिया गया है। यहाँ पर लिखा है कोई भी दो स्पीशीज एक ही आवास में रहती है और असीमित अवधि के लिए, लेकिन वो नहीं रह सकती क्योंकि वहां पर जो संसाधन है वो सीमित संसाधन है। तो सीमित संसाधनों की उपस्थिति में यहाँ पे जो सुपीरियर स्पीशीज होगी वो सरवाइव कर पाएगी और जो इंफीरियर स्पीशीज होगी वो सरवाइव नहीं कर पाएगी। इसे हम कहते हैं गोस का अपवर्जी नियम, तो जो कि सीमित संसाधनों पर आधारित है। तो यहाँ पे आपके आंसर आ जाएगा सेकंड। फर्स्ट नहीं आएगा क्योंकि इसमें लिखा हुआ है कि समान संसाधनों के लिए स्पर्धा उस स्पीशीज को अपवर्जित कर देगी जो भिन्न प्रकार के भोजन पर जीवित रहती है। तो यदि अगर भिन्न प्रकार के भोजन पर निर्भर है तो फिर कोई इश्यू ही नहीं है, लेकिन इश्यू तो तब आ रहा है कि जब भोजन ही एक है।
वो जो जंतु हैं जहाँ पर एक, एक ऐसा स्थान जहाँ पे अलग-अलग प्रकार के जंतु रह रहे हैं और उनका एक ही भोजन है, उनका संसाधन ही एक है, तभी तो स्पर्धा की शुरुआत होती है। तो यहाँ पे ये भी गलत होगा। क्वेश्चन नंबर एट पर आएंगे। लॉजिस्टिक मॉडल का अनुसरण करते हुए किस समष्टि की वृद्धि दर शून्य के बराबर कब होगी? लॉजिस्टिक मॉडल को निम्नलिखित सम-, समी-, समीकरण से दर्शाया गया है, D N by D T बराबर आर एन, ब्रैकेट में वन माइनस एन अपॉन के। तो यहाँ पे बताना है कि शून्य के बराबर कब होगी, जब एन पर्यावास की धारिता क्षमता के समीप हो, जब एन बाई के शून्य के बराबर हो, जब जन्म दर की अपेक्षा मृत्यु दर अधिक हो और जब एन बाई के ठीक एक हो। देखिए जब एन बाई के अगर ये एक है तो इसका मतलब यहाँ पे ये शून्य हो जाएगा। लॉजिस्टिक मॉडल में समष्टि की वृद्धि हो जाती है शून्य। तो यहाँ पर हम ये भी समझ सकते हैं कि जब ना तो उत्प्रवासन हो और ना आप्रवासन हो तब भी समष्टि की जो वृद्धि होती है वो शून्य ही रहती है। तो यहाँ आगे चलेंगे अब हम। यदि प्लस चिन्ह को लाभदायी पारस्परिक क्रिया के लिए और माइनस चिन्ह को हानिकारक के लिए और जीरो को उदासीन परस्पर क्रिया के लिए दिया जाता है तो प्लस माइनस द्वारा दर्शित समष्टि परस्पर, परस्पर क्रिया किससे संदर्भित करती है? प्लस माइनस, प्लस और माइनस, प्लस का मतलब एक बेनिफिट में है, ये बेनिफिट में है, और दूसरा यहाँ पर जो माइनस में है वो लॉस में है। अब इस अंतरक्रिया को हम क्या कहेंगे? अंतरजातीय परजीविता या सहभोजिता या परजीविता या सहोपकारिता। जब हम सहोपकारिता की बात करते हैं तो यहाँ पे म्यूचुअलिज्म की बात होती है और यहाँ पे दोनों ही पॉजिटिव में रहते हैं। जब हम सहभोजिता की बात करते हैं तो इसमें भी नहीं होगा क्योंकि इसमें एक बेनिफिट में रहता है और एक को यहाँ पे कोई ना तो लाभ होती है ना हानि होती है। अंतरजातीय परजीविता इसको अभी नहीं मानेंगे, यहाँ पे हम परजीविता को लेंगे। परजीविता, परजीविता में जो परजीवी है उसे यहाँ पर बेनिफिट है, लेकिन लॉस किसको है? लॉस है यहाँ पर होस्ट को, परपोषी को। तो इसे हम प्लस जीरो और प्लस माइनस का रिलेशनशिप मानते हैं। तो आपका आंसर आ जाएगा थर्ड, यहाँ पे आपके थर्ड आंसर आएगा। क्वेश्चन नंबर टेन है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित है? आयु पिरामिड और जीव, जीवों, पार्थीनियम, हिस्टेरोफोरम और जैव विविधता के लिए संकट, स्तरण समष्टि वायु तक अपंशिया। अपंशिया में वायु तक पाया जाता है और इसमें देखिए कौन सा सही सुमेलित करना है। तो यहाँ पर वायु तक किसमें होता है, जिसे हम एरेनकाइमा कहते हैं, तो ओपंशिया में ये नहीं होता है।
स्तरण समष्टि में भी नहीं होता। स्तरण का मतलब है स्ट्रेटिफिकेशन। तो ये एक इकोसिस्टम का पार्ट होता है, किसी भी इकोसिस्टम को बताने के लिए, जैसे कि जल का इकोसिस्टम बताना है या तालाब का इकोसिस्टम बताना है तो उसे हम स्तरीकरण के द्वारा बताते हैं। तो ये भी गलत यहाँ पर मैच है। यहाँ पर ये जरूर सही मैच है कि जो पार्थीनियम है यह बायोडाइवर्सिटी के लिए संकट है। हमें पता है पार्थीनियम गाजर घास जो हमारे देश में खरपतवार है और ये हमारे बायोडाइवर्सिटी के लिए एक संकटमय है, क्योंकि ये अन्य फसलों को ग्रो नहीं होने देता है, उसके पोषक तत्वों को ये अवशोषित कर लेता है। इसी वजह से हमारे बायोडाइवर्सिटी में ये एक संकट की तरह है। तो यहाँ पर ये सही मिलाया गया है, बाकी आयो पिरामिड जो कि जीवोम से इसको रिलेट किया है जो कि गलत है। क्वेश्चन नंबर 11, स्पर्धी अपवर्जन के नियम का प्रतिपादन किसने किया था? जीएस गॉस ने, मैक ऑथर ने और वॉल्स पर्ल ने और सी डार्विन ने। तो यहाँ पर गोस ने, जो गोस हैं जीएस गोस, उन्होंने स्पर्धी अपवर्जन नियम के बारे में बताया है। तो 11 में आपके आ जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट 2017 में पूछे गए क्वेश्चन, लॉजिस्टिक वृद्धि में अंतरस्पर्शी कब प्राप्त होता है? के बराबर एन जब होता है, या के ग्रेटर है एन से, या के लेस है एन से, या यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन है आर की मान, मान शून्य की तरफ अग्रसर होता है। जब के बराबर एन होता है, जब के बराबर एन होता है तो लॉजिस्टिक वृद्धि में अंतरस्पर्शी हमें प्राप्त होता है। जब यहाँ पर लॉजिस्टिक ग्रोथ कर्व की बात करते हैं तो हमें के बराबर एन पर यहाँ अंतरस्पर्शी प्राप्त हो जाता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। आगे चलेंगे, कवक मूल किसका उदाहरण है? अमेंसलिज्म, प्रतिजीविता, सहोपकारिता, कवक रोधन। तो सहोपकारिता का ये उदाहरण है कवक मूल। दोनों साथ साथ रहेंगे, दोनों का साथ साथ रहना जरूरी है। इसके बाद 2018 में पूछे गए क्वेश्चन, विशिष्ट श्वसन मूलों को उत्पन्न करने वाले तथा सजीव प्रजनकता दर्शाने वाले पादप निम्नलिखित में से किससे संबंधित हैं? लवण, लवणोद्भिद, बालुद्भिद, जलोद्भिद और समोद्भिद। श्वसन मूल किसमें पाई जाती है? ऐसे पादपों में जो कि हेलोफाइट्स होते हैं, जो लवणीय दलदलीय क्षेत्र में रहते हैं और उन्हें पूरी तरह से ऑक्सीजन नहीं मिल पाती है, तो इस कंडीशन में जड़ें बाहर की तरफ निकल आती हैं और जो जड़ें होती हैं वह श्वसनीय प्रकार की होती है, श्वसन के लिए दलदल से निकलकर ऊपर आ जाती हैं। तो यहाँ पे आ जाएगा आपके श्वसन मूल उत्पन्न करने वाली सजीव प्रजनकता दर्शाने वाले लवणोद्भिद होते हैं। निकेत क्या होता है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। निकेत के बारे में कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। तो निकेत तापमान वह पदार्थ जो जीव को रहने के लिए चाहिए, एक जीव द्वारा निभाई गई कार्यात्मक भूमि जहां वह रहता है, वह भौतिक स्थान जहां जीवधारी रहता है, या जीव के पर्यावरण में सभी जैविक कारक। देखिए जिस जगह पे जो जीव रहता है और जहां पर उसका जो फंक्शनल रोल होता है वही उसका निके है। जैसे डॉक्टर है तो डॉक्टर के का फंक्शनल रोल क्या होगा, पेशेंट को देखना, तो उसका निके बेसिकली क्या हम मानेंगे, हॉस्पिटल। अगर उसके फंक्शनल रोल को देखते हुए देखें तो यहाँ पर जिस जहाँ जो उसका फंक्शनल रोल होता है और जिस फंक्शनल रोल की वजह से जो जीव वहां पे रहता है उसे हम कहते हैं निकेत। तो यहाँ आंसर आपके आ जाएगा सेकंड। नेटालिटी से क्या अभिप्राय है? आपने दो शब्द सुने होंगे, एक है नेटलिटी और दूसरा है मॉर्टेलिटी। नेटलिटी जन्म दर को बताता है और मॉर्टेलिटी मृत्यु दर को बताता है। तो देखते हैं एक आवास में छोड़ने वाले व्यष्टियों की संख्या और एक आवास में व्यष्टियों के आने वाले की संख्या। तो यहाँ पर ये उत्प्रवासन और आप्रवासन के बारे में बताया गया है, तो ना तो पहला होगा ना दूसरा होगा। तीसरा है जन्म दर और चौथा है मृत्यु दर। तो आप बता सकते हैं आंसर यहाँ पे क्या होगा, जन्म दर। आगे है एक देश की बढ़ती हुई जनसंख्या में जननक्षम व जनन पूर्व व्यष्टि संख्या में बराबर होते हैं। जनन पूर्व व्यष्टि जननक्षम व्यष्टियों से कम होती है, जननक्षम व्यष्टि जननोत्तर व्यष्टियों से कम होते हैं और जनन पूर्व व्यष्टि जननक्षम व्यक्तियों से अधिक होते हैं। जब हम बढ़ती हुई जनसंख्या की बात करते हैं, जैसे हमारे इंडिया की बात करो तो हमारा इंडिया का ग्राफ कुछ ऐसे जाता है। यहाँ पर हमारे इंडिया में प्री रिप्रोडक्टिव एज वाले लोग ज्यादा मिलेंगे, प्री रिप्रोडक्टिव एज वाले लोग ज्यादा मिलेंगे और फिर उससे कम मिलेंगे आपको रिप्रोडक्टिव वाले, उससे कम मिलेंगे रिप्रोडक्टिव वाले, फिर उससे भी कम मिलेंगे आपको पोस्ट रिप्रोडक्टिव वाले। तो ये जो ग्राफ मैंने बनाया है पोस्ट रिप्रोडक्टिव, ये ग्राफ जो मैंने बनाया है ये ग्राफ एक जनसंख्या वृद्धि का ग्राफ है, जहां पे आप देख रहे हो कि लगातार यहाँ पे, क्योंकि प्री रिप्रोडक्टिव एज वाले लोग ज्यादा हैं और ये प्री रिप्रोडक्टिव वाले एज ही एज वाले लोग ही आगे जाके रिप्रोडक्टिव एज में आएंगे। तो जब इनकी संख्या ज्यादा है, जब ये इस लेवल पे आएंगे तो इनकी संख्या यहाँ पे ज्यादा रहेगी और जब ये इस लेवल पे आएंगे तो इनके द्वारा जो उत्पन्न होने वाली संतति होगी उनकी संख्या भी ज्यादा होगी। तो पॉपुलेशन को ग्रो करने में सबसे बड़ा यहाँ पे रोल किसका होगा, प्री रिप्रोडक्टिव एज का होगा। तो आपका आंसर आ जाएगा फोर। निम्नलिखित में से चिकित्सा विज्ञान में प्रतिजैविकों के उत्पादन के लिए एक समष्टि की कौन सी पारस्परिक क्रिया बहुधा प्रयोग में की जाती है? परजीविता, एमेंसलिज्म और सहोपकारिता और सहभोजिता। जब हम एंटीबायोटिक्स की बात करते हैं तो एंटीबायोटिक्स में आपके जैसे पेनिसिलिन आ गया, ठीक है, पेनिसिलिन आ गया जो कि यहाँ पर बैक्टीरिया के ऊपर काम करता है। तो ये एक तरह से किस प्रकार का रिलेशनशिप है, ये एक प्रकार से माइनस जीरो प्रकार का रिलेशनशिप है और ये एमेंसलिज्म में होता है।
तो यहाँ पर पहला है परजीविता, एमेंसलिज्म, सहोपकारिता, सहभोजिता। मैंने आपको बताया कि जब भी हम एंटीबायोटिक्स की बात करते हैं तो एंटीबायोटिक्स किल करते हैं किन को, बैक्टीरियाज को किल करते हैं। और यहाँ पे एंटीबायोटिक तो न्यूट्रल है, लेकिन जो बैक्टीरिया किल हो रहे हैं वो यहाँ पे माइनस में है, तो इसे हम एमेंसलिज्म कहेंगे। ये माइनस और जीरो प्रकार का रिलेशनशिप माना जाएगा। NEET 2019 के क्वेश्चन देखेंगे, हमें मैच करना है मृत जीवी, परजीवी, लाइकेन और कवक मूल। ठीक है, पहले लाइकेन पे आते हैं। शैवाल और कवकों के बीच में सहसंबंध, तो ये लाइकेन है। फिर उसके बाद में कवक मूल पादप और जड़ के साथ में, तो ये आपके पादप की जड़ों के साथ में। और मृत जैव पदार्थों का अपघटन और जीवित और पादप जंतुओं पर रहने वाले, तो जीवित और पादप जंतुओं पर रहने वाले परजीवी होते हैं और मृत जीवी जो यहाँ पर मृत जैव पदार्थों का अपघटन करेंगे। तो ए में आ जाएगा आपके सेकंड और बी में आपके आ जाएगा थर्ड, ए में सेकंड बी में थर्ड। तो आपका मैच यहाँ पे इससे हो रहा है, तो अब आप मैच कर लीजिए, आपका आंसर यहाँ पे बन रहा है। ओके, आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक जनसंख्या का गुण नहीं है? इनमें से कौन सा एक जनसंख्या का गुण नहीं है? मृत्यु दर ये है, जाति परस्पर अंतक्रिया, यदि जनसंख्या है और उनमें लोग रह रह रहे हैं तो वो पारस्परिक अंतक्रिया करेंगे ही करेंगे। फिर लिंग अनुपात और जन्म दर, तो यहाँ पर इन चारों में से अगर हम देखें कि किसी जनसंख्या का एक गुण नहीं है तो जनसंख्या को बताने के लिए या तो हम मृत्यु दर के बारे में बात करते हैं या जन्म दर के बारे में बात करते हैं या लिंग अनुपात के बारे में बात करते हैं। जब भी हम पॉपुलेशन की बात करते हैं, जैसे राजस्थान की बात करें तो हमेशा यहाँ पे सेक्स रेशो देखा जाता है, मेल का कितना है, फीमेल कितने हैं, ठीक है, पॉपुलेशन ग्रोथ कितनी है, मॉर्टेलिटी रेट कितनी है, नेटलिटी रेट कितनी है, तो इन सबके द्वारा हम पॉपुलेशन का निर्धारण करते हैं। लेकिन कभी भी उनके बीच में होने वाली अंतरक्रिया के आधार पर पॉपुलेशन रेट को निर्धारित नहीं किया जा सकता। तो यहाँ पर ये सेकंड, इसका इससे कोई रिलेशन नहीं है। द्वितीयक उपापचय जैसे कि निकोटीन, स्ट्रिक्टीन और कैफीन को पौधे के द्वारा अपने अपने लिए क्यों उत्पादित किया जाता है? रक्षा पर असर, प्रजनन पर प्रभाव, पोषण में उपयोग, वृद्धि पर प्रभाव। तो यहाँ पर जो सेकेंडरी मेटाबोलाइट है जैसे कि निकोटीन है, स्ट्रिक्टीन है, कैफीन है, ये पौधों के द्वारा बनाए जाते हैं, उत्पन्न किए जाते हैं। बेसिकली प्लांट्स इनको अपने अपने बॉडी के अंदर इसलिए बनाते हैं ताकि इनकी सुरक्षा हो सके। ऐसे ग्रेजिंग एनिमल, चरने वाले एनिमल या फिर रोड साइड में जो एनिमल चलते हैं, आपको पता है कई सारे एनिमल है, कुत्ता बिल्ली वगैरह, आप इतने सारे एनिमल्स को देखते हैं।
और चलते चलते अगर वो इन प्लांट्स को अगर ग्रेस करेंगे तो प्लांट की फिर आपको पता है कि वो प्लांट वहीं पर डिस्ट्रॉय हो जाएगा। तो प्लांट अपने आप को बचाने के लिए, चरने वाले या पशु चारण से बचने के लिए ऐसे रासायनिक पदार्थों को अपने अंदर बनाता है। लेकिन फिर भी ह्यूमन इंटेलिजेंस आप देखिए कि ह्यूमन इंटेलिजेंस की वजह से इन रासायनिक पदार्थों को हमने एक्सट्रैक्ट करके इनका भी कमर्शियलाइजेशन कर लिया। बट बेसिकली यहाँ पर जो प्लांट्स हैं, इन्होंने जो सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स बनाए थे वो अपनी सुरक्षा के लिए बनाए थे। और यदि इन प्लांट्स को कोई खाता है तो या तो उन पशुचारण करने वाले जो भी पशुचारण हैं, जो ग्रेजिंग करने वाले एनिमल हैं, या तो उनके नर्वस सिस्टम पे इफेक्ट होता है या उनके डाइजेस्टिव सिस्टम पे इफेक्ट होता है, ठीक है, या फिर उनके रिप्रोडक्टिव सिस्टम पे इफेक्ट होता है। तो एक बार अगर खा लेता है तो फिर दूसरी बार वो जानवर उस उस प्लांट को नहीं खाता। जैसे कि कैलोट्रोपिस को आप देख लीजिए, कैलोट्रोपिस रोड साइड में कई सारे उगे रहते हैं लेकिन उसे कोई जानवर नहीं खाता है। तो ये रक्षा पर असर के लिए उत्पादित किया गया है। अब हम यहाँ इकोसिस्टम जो हमारा सेकंड चैप्टर है उसके क्वेश्चंस देखेंगे, ठीक है। चलिए, तो 2013 में पूछे गए क्वेश्चन, द्वितीयक उत्पादकता किसके द्वारा नए कार्बनिक पदार्थ बनाने की दर है? द्वितीयक उत्पादकता मतलब यहाँ पे सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी की बात हो रही है, किसके द्वारा नए कार्बनिक पदार्थ बनाने की दर है? उपभोक्ता और अपघटक और उत्पादक और परजीवी। ये तो स्पष्ट है कि द्वितीयक उत्पादकता की बात हो रही है, सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी की बात हो रही है, तो ये किसके द्वारा बनाई जाएगी? उपभोक्ता के द्वारा। यहाँ पे ये प्लांट है, ये प्लांट है, तो ये प्राइमरी प्रोडक्टिविटी शो करेंगे, ये शो करेंगे प्राइमरी प्रोडक्टिविटी, ठीक है। इन्हें कोई यहाँ पर हर्बीवोर आके खाएगा, ठीक है, यहाँ पे इन्हें कोई विषम पोषी आके खाएगा, हेटेरोट्रॉफ। हेटेरोट्रॉफ जब इन्हें खाएगा, हेटेरोट्रॉफ, तो अपने अंदर जो वो प्रोडक्टिविटी बनाएगा वो होगी सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी। और सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी किसके द्वारा प्रोड्यूस की जाती है? कंज्यूमर के द्वारा। तो जो हेटेरोट्रॉफ है वो क्या है? आपके कंज्यूमर है। और तो ये कंज्यूमर ही क्या बनाएगा? यहाँ पर सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी बनाएगा। एक बार देखिए यहाँ पे ग्रोस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी क्या होती है, नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी क्या होती है, उस टॉपिक को जाके जरूर देखिए, वहां से फ्रिक्वेंटली क्वेश्चंस बनते ही बनते हैं। सेकेंड क्वेश्चन है, अपघटन के दौरान घटित होने वाली कौन सी प्रक्रिया का सही वर्णन किया गया है? अपघटन के दौरान घटित होने वाली कौन सी प्रक्रिया का सही वर्णन किया गया है? पहला है अपचयन, पूर्णतः अवायवीय परिस्थितियों में अपघटन का अंतिम चरण। निक्षालन जल में घुलनशील अकार्बनिक पोषक मृदा की ऊपरी परतों पर आ जाते हैं। तीसरा है खंडन, जिसे केचुए जैसे जीवों द्वारा किया जाता है। ह्यूमस, इसके कारण गहरे रंग का पदार्थ अर्थात ह्यूमस एकत्रित होता है, जिसमें बहुत तीव्र गति से जीवाणुिक अभिक्रिया होती है।
तो अपघटन के दौरान यहाँ पर ये चार स्टेटमेंट दिए गए हैं, इनमें से कहाँ कहाँ पे इनकरेक्ट दिया हुआ है वो मैं पहले मैं आपको बता देती हूँ। इसमें लिखा हुआ है कि ह्यूमस गहरे रंग का है, बिल्कुल सही बात है। ह्यूमस एकत्रित हो जाता है और बहुत तीव्र जीवाणविक अभिक्रिया होती है। देखो तीव्र नहीं होती, यहाँ पे स्लो एक्टिविटी होती है, स्लो माइक्रोबियल एक्टिविटी होती है ह्यूमस के अंदर। तीसरा है कि खंडन जो कि केंचुओं के द्वारा होता है, ये सही है। निक्षालन लिखा हुआ है कि जल में घुलनशील अकार्बनिक पोषक मृदा की ऊपरी परत पर आ जाते हैं, जबकि निक्षालन की प्रक्रिया में जो अघुलनशील पदार्थ है वो जल की बिल्कुल निचली परत पे आ जाते हैं, जिससे कि पादपों में वो उपलब्ध नहीं हो पाते। तो इसे हम कहते हैं निक्षालन की प्रक्रिया। तो यहाँ पे ऊपर नहीं बिल्कुल निचली परत आएगा। पहला दिया हुआ है अपचयन पूर्णतः अवायवीय परिस्थितियों में अपघटन का अंतिम चरण है। अपचयन अंतिम चरण नहीं है। और पहली बात हमको एनसीईआरटी में ये भी बताया गया है कि जब यहाँ पर अपघटन की बात होती है तो अपघटन यहाँ पे कोई, इसमें कई सारे स्टेप तो जरूर है, लेकिन ये सारी स्टेप एक दूसरे के पैरेलल चलती है। ऐसा नहीं है कि पहले ये स्टेप होगी, फिर ये सेकंड होगी, फिर ये थर्ड होगी, फिर ये फोर्थ होगी। तो ये जो जितनी भी प्रोसेस इसके अंदर बताई गई है ये पैरेलल चलती है। जहां पर मिट्टी के किसी हिस्से में अगर ह्यूमस का निर्माण हो रहा है तो मिट्टी के किसी हिस्से में अपघटन का भी यहाँ पे हो रहा है। तो इस तरह से यहाँ पे पैरेलल प्रोसेस चलती है और ये कहना कि ये अंतिम चरण है ये गलत है। तो आपका आंसर आ जाएगा थर्ड। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए और सही विकल्प चुनिए। पहला है केंचुआ, दूसरा है अनुक्रमण, तीसरा है पारिस्थितिकी तंत्र सेवा और डी दिया हुआ है जनसंख्या वृद्धि। तो पहले तो मैच कर लेते हैं यहाँ पे पारिस्थितिकी तंत्र की सेवा को। पारिस्थितिकी तंत्र की सेवा क्या है? यहाँ पे परागण है। परागण के बारे में हम सभी जानते हैं कि परागण ये सबसे महत्वपूर्ण सेवा है। बिना परागण के पादपों में न तो निषेचन हो सकता है और न ही यहाँ पे फल निर्माण हो सकता है। तो यहाँ पर सबसे अगर जब भी हम परागण की बात करते हैं तो परागण में भी अजैविक और जैविक कारक इन दोनों के द्वारा परागण की प्रक्रिया होती है। अजैविक कारक जिसमें कि जल आता है, वायु आता है, इनके द्वारा परागण होता है। और जैविक कारकों में सबसे बड़ा रोल होता है हनी बीज का, बर्ड का भी होता है और अन्य जानवरों का भी होता है, लेकिन 80% रोल यहाँ पे हनी बीज का होता है, जिनकी वजह से पॉलिनेशन की प्रक्रिया हो पाती है। और ये ही सभी, ये सारी की सारी हमारे हमारे लिए पारिस्थितिकी तंत्र के द्वारा दी गई सेवाएं हैं। तो यहाँ ये इसका सी का मैच हो रहा है फोर्थ पे, इसको मैच कर लेते हैं। सी में फोर्थ कहाँ पे हो रहा है, तो सी में यहाँ पे है, यहाँ पर है। आगे भी मैच कर लेते हैं। आ, अनुक्रमण को देखें तो जन्म दर, अपराधी, अग्रगामी जातियां। केचुआ यहाँ पे क्या है, अपराधारी है। जनसंख्या वृद्धि यहाँ पे, जनसंख्या वृद्धि यहाँ पे जन्म दर है। और अनुक्रमण अग्रगामी जातियां और केचुआ यहाँ पे अपराधारी। तो ए में आ रहा है सेकंड, ए में सेकंड मैच कर लेते हैं, इसमें आ रहा है, तो ए में सेकंड इसमें आ रहा है, बी में फर्स्ट, बी में फर्स्ट इसमें आ रहा है और यहाँ पर तो ये टोटली हमारा मैच कर रहा है, इसलिए आंसर होगा आपके फोर्थ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर, यदि 20 जूल ऊर्जा उत्पादक स्तर पर रोक ली जाती है तो कितनी ऊर्जा भोजन के तौर पर निम्नलिखित श्रृंखला के अंतर्गत मोर का उपलब्ध होगी? यहाँ पे आपको देखिए खाद्य श्रृंखला दी गई है और आपको बताना है कि मोर को कितनी ऊर्जा मिलेगी। जब हम ऊर्जा के नियम की बात करते हैं तो लिंडमैन ने यहाँ पे 10% का नियम दिया है, जिस पर नेक्स्ट लेवल पर, हर नेक्स्ट लेवल पर केवल 10% ऊर्जा ही उपलब्ध हो पाती है, बाकी की यहाँ पे लॉस हो जाती है। तो जो सबसे हाई लेवल पे होता है उसे सबसे कम ऊर्जा पहुंचती है। तो यहाँ पर हम शुरुआत करें कि उत्पादक स्तर पर, उत्पादक स्तर पर 20 जूल है, उत्पादक स्तर पर 20 जूल है तो माइस के स्तर पे होगी 2 जूल, सांप के स्तर पे होगी यहाँ पर 0.2, ठीक है, यहाँ पे सांप के स्तर पे क्या होगी 0.2 और इसके मोर के स्तर पे क्या होगी 0.02। तो अब आप देख सकते हो इसका आंसर यहाँ पे क्या आ जाएगा, मोर पे 0.02 जूल। तो चौथे में आपके आंसर आ जाएगा फर्स्ट। इस तरह से आपको ये क्वेश्चन करने हैं। आगे चलते हैं, ये आपके एनसीईआरटी का डायग्राम दिया हुआ है और एक स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र में फास्फोरस चक्र एक सरलीकृत मॉडल नीचे दिया गया है। ये फास्फोरस चक्र का आपको यहाँ दिया गया है और इसमें बताना है ए क्या है, बी क्या है और सी क्या है। तो यहाँ पर चार स्थान खाली दिए गए हैं, इन्हें पहचानना है। ए क्या है, ए में चट्टानी खनिज है, बी में अपरद है, सी में कर्कट है, डी में उत्पादक है। हमको मैच करना है, इसका आंसर क्या होगा। तो देखिए पहला तो यहाँ पे उपभोक्ता लिखा हुआ है, तो ये सिंपल सी बात है कि ए में क्या आ जाएगा, ए में यहाँ पर क्या आ जाएगा उपभोक्ता, उपभोक्ता है ये। और तो सी में आपके देख लेते हैं, सी में यहाँ पे क्या आ जाएगा चट्टानी खनिज, और सी में यहाँ पे ये होंगे उत्पादक, उत्पादक, ठीक है, उत्पादक होंगे, उत्पादक इनको उपभोक्ता लेंगे, उत्पादक उपभोक्ता ये दोनों मृत हो जाएंगे, इसके पश्चात इन्हें खाएंगे अपरद, इन्हें इनका अपघटन करेंगे अपरद। फिर ये मृदा में विलय होंगे और ये यहाँ पे आएंगे तो ये चट्टानी खनिज होंगे, ये चट्टानी, चट्टानी खनिज। इसके लिए आपको साइकिल को याद करना पड़ेगा। तो ये मैंने यहाँ पे लिख दिया है और अब आप मैच कर सकते हैं, इसका आंसर आपके आ रहा है थर्ड। नेक्स्ट है खड़ी फसल क्या होती है। देखिए ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हो चुका है, इस साल भी ये क्वेश्चन आया था, खड़ी फसल क्या है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी आया, जैसे स्टैंडिंग क्रॉप क्या होती है, स्टैंडिंग स्टेट क्या होता है, इनसे संबंधित क्वेश्चन। तो मृदा में पोषक तत्व ये खड़ी फसल है, अपरद है, व्यावसायिक महत्व की लकड़ी है या जैविक प्राणियों की संहति है। खड़ी फसल जैविक प्राणियों की संहति होती है, ये आपको याद रखना है। ऐसे क्वेश्चन जब आ जाते हैं तो इनकी आपको डेफिनेशन याद करनी होती है। और इकोलॉजी में टर्मिनोलॉजी का काफी इंपॉर्टेंस है, मैंने आपको बताया, जैसे कि आपको पता होना चाहिए निकेत क्या होता है, इकोटोन क्या होता है, गिल्ड क्या होता है, उसी प्रकार से स्टैंडिंग क्रॉप क्या होता है, स्टैंडिंग स्टेट क्या होती है, इस तरीके के आपको ये टर्म्स याद करनी है। आगे चलेंगे, 2015 के क्वेश्चन देखते हैं। एक परितंत्र में प्रकाश संश्लेषण के दौरान कार्बनिक पदार्थ के उत्पादन की दर क्या हो जाती है? पहला है नेट उत्पादकता, नेट प्राथमिक उत्पादकता, सकल प्राथमिक उत्पादकता, द्वितीयक उत्पादकता। एक परितंत्र में प्रकाश संश्लेषण के दौरान कार्बनिक पदार्थ के उत्पादन की दर को क्या कहेंगे? यहाँ पर एक इकोसिस्टम है और इस इकोसिस्टम में प्रकाश संश्लेषण का कार्य कौन करेंगे? ये पादप करेंगे। तो पादपों के द्वारा प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के द्वारा जो भी भोजन का निर्माण होता है, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के द्वारा जो भी भोजन का निर्माण होता है उसे हम कहते हैं ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। इसे हम कहते हैं ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। तो ये जो ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी है जीपीपी, ये प्रकाश संश्लेषण के द्वारा बनाई जाती है। और जीपीपी में ये ग्रॉस ही आता है, जैसे कि मुझे अगर पूछा जाए कि आज यहाँ पर आज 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 की डेट में मेरी जो मैंने कितना अर्न किया, तो अगर मैं कहूँ कि मुझे एक लेक्चर में यहाँ पर थ्री थाउजेंड रुपीज दिए गए, तो थ्री थाउजेंड मुझे यहाँ पे क्या हुई, ये मेरी ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी हुई। कितनी हुई? ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। लेकिन उसमें से मैं अगर मेरे अपने एक्सपेंसेस निकाल दूं, यहाँ पे मैं निकाल दूं कि मेरे खाने पीने का जितना भी खर्चा है वो पूरे दिन का एक हजार हुआ है, तो फिर जो बचेगा वो क्या होगा? नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। तो तीन हजार तो आपका हुआ ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी आज की, लेकिन उसमें से माइनस कर दिया खर्चा, तो एक हजार रुपये मैंने माइनस कर दिया, आप दो हजार बचा, तो वो क्या हुआ आपका नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। और इस तरह से आपको याद रखना है ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी क्या होती है, नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी क्या होती है, आर क्या होता है, ठीक। इसके अलावा नेट कम्युनिटी प्रोडक्टिविटी क्या होती है, ये टर्म्स हमें याद रखना है। द्वितीयक अनुक्रमण कहाँ होता है, पहले तो हम बात कर लेते हैं प्राथमिक अनुक्रमण और द्वितीयक अनुक्रमण के बारे में। अनुक्रमण दो प्रकार के हैं। अनुक्रमण क्या होता है? अनुक्रमण एक ये विकास का क्रम है अनुक्रमण, और इसमें जब भी आ, किसी भी एक ऐसा एरिया जहाँ पे कोई जाति नहीं है, कोई वहाँ पे जीव नहीं है, वहाँ पर विकास की शुरुआत होती है और वो सरल से जटिलता की तरफ जाती है, तो ये एक प्रकार का उद्विकासीय क्रम भी है एक तरह से देखा जाए तो। तो अनुक्रमण, हाँ, हालांकि हम कभी भी अनुक्रमण को उद्विकासीय क्रम नहीं मानते हैं, ये दोनों पैरेलल चलने वाली चीजें हैं, ठीक। तो अनुक्रमण की जो प्रक्रिया होती है दो प्रकार की होती है। अनुक्रमण दो प्रकार का है, प्राथमिक अनुक्रमण और द्वितीयक अनुक्रमण। एक ऐसी जगह जहां पे कई सालों से कुछ भी नहीं है, बैरन बिल्कुल लैंड है, बिल्कुल खाली पड़ा स्थान है, चट्टाने हैं, अभी तक भी जहां पे चट्टाने हैं, लेकिन वहां पे धीरे धीरे कुछ घास उगने लगी है, तो इसका मतलब वहां पे अनुक्रमण की शुरुआत हुई है। इससे पहले वहां पे कुछ नहीं था, तो ये हुआ प्राथमिक अनुक्रमण। प्राथमिक अनुक्रमण जहां पे इससे पहले कुछ नहीं था और वहां पे अब विकास की शुरुआत हुई है, वहां पे जीव के आने की शुरुआत हुई है, तो ये प्राथमिक अनुक्रमण है। द्वितीयक अनुक्रमण क्या होता है? जब प्राथमिक अनुक्रमण खत्म हो जाता है, डिस्ट्रॉय हो जाता है, लेकिन फिर दोबारा वहां पे जीव की शुरुआत होती है, दोबारा वहां पे जो विकास की शुरुआत होती है, तो उसे हम कहते हैं द्वितीयक अनुक्रमण। तो सेकेंडरी अनुक्रमण या सेकेंडरी सक्सेशन कहाँ पे होगा? नए ठंडे लावा में, नग्न चट्टान पर, अवक्रमित वन में और नए बनाए गए तालाब में। जब हम नए ठंडे लावा की बात करेंगे तो लावा जो कि जहाँ पे लावा, जहाँ पे बिल्कुल भी जीवन की कोई संभावना नहीं है और लावा ठंडा हो गया है, लेकिन अब वहां पे अनुक्रमण की शुरुआत होगी, तो वो एक प्राथमिक अनुक्रमण होगा। दूसरा है नग्न चट्टान पर। नग्न चट्टान पे जहाँ पे पहले कभी भी जीवन नहीं था और अब वहां पे जीवन की शुरुआत होगी, तो वो होगा आपके प्राथमिक अनुक्रमण। उसी तरह से जहाँ पे नया तालाब बना है तो वो भी एक प्रकार से प्राथमिक अनुक्रमण है। लेकिन अवक्रमित वन, अवक्रमित वन का मतलब है कि जो वन पहले काट दिए गए थे अब दोबारा वो वन वापस ग्रो कर रहे हैं, तो अब ये उसका सेकेंडरी सक्सेशन है, तो यहाँ पर थर्ड आएगा। नेक्स्ट है, एक निश्चित समय में पोषण स्तर पर जीवित पदार्थ के द्रव्यमान को क्या कहा जाता है? ये 21 में भी पूछा गया क्वेश्चन है। एक निश्चित समय में पोषक स्तर पर जीवित पदार्थ के द्रव्यमान को क्या कहते हैं? खड़ी फसल, आ, सकल प्राथमिक उत्पादकता, खड़ी अवस्था और नेट प्राथमिक उत्पादकता। तो इसे हम कहेंगे खड़ी फसल। यहाँ पे जीवित पदार्थ के द्रव्यमान को पूछा गया है, ठीक है। जब जीवित पदार्थ के द्रव्यमान को पूछे तो वो खड़ी फसल है, लेकिन जब अजैविक पदार्थों के बारे में पूछे, जैसे कि यहाँ पर खनिज लवणों के बारे में पूछे, तो वो यहाँ पे स्टैंडिंग स्टेट है, जिसे हम कहते हैं खड़ी अवस्था। जैव समुदाय में, जैव समुदाय में विभिन्न स्तरों पर रहने वाले विभिन्न जातियों के ऊर्ध्वाधर वितरण को कहा जाता है। सूची स्तंभ, अपसरण, स्तरण, मंडलन। तो इसे हम कहते हैं स्तरण, इसे हम स्तरण कहते हैं, इंग्लिश में कहेंगे इसे स्ट्रेटिफिकेशन। स्ट्रेटिफिकेशन की प्रक्रिया में किसी भी जैव समुदाय में रहने वाली जातियों को वर्टिकल तरह से हम उसका डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं, वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं किसी न किसी आधार के, जैसे कि प्रकाश की उपस्थिति के आधार पर, ठीक है। तो इस तरह से उसका यहाँ पे स्ट्रेटिफिकेशन किया जाता है। हमने देखा भी है, हमने लेक का स्ट्रेटिफिकेशन देखा है, हमने वनों का देखा है, तो हमने ये इकोलॉजी में काफी डिटेल में इसको लेके गए हैं।
एक ही आवास में रह रही विभिन्न स्पीशीज की व्यष्टियों पर पारस्परिक संबंध और क्रियात्मक क्रिया क्या कहलाती है? पारिस्थितिकी तंत्र, समष्टि, पारिस्थितिकी निकेत और जैव समुदाय, इसे हम कहते हैं जैव समुदाय। ठीक है, एक ही आवास में रहने वाली विभिन्न स्पीशीज जो कि आपस में इंटरेक्शन करती है तो इसे हम कहते हैं जैव समुदाय। आगे चलेंगे, ज्यादातर जंतु जो गहरे समुद्र में रहते हैं वो होते हैं, गहरे समुद्र में रहने वाले क्या होंगे? तृतीयक उपभोक्ता, प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता या अपरतभोजी। जो गहरे समुद्र में रहते हैं वो अपरतभोजी होते हैं, वहां पे प्रकाश उपलब्ध नहीं होता। गहरे समुद्र में रहने वाले जीवों का कार्य क्या होता है कि जो प्राथमिक उपभोक्ता है, द्वितीयक उपभोक्ता है, तृतीयक उपभोक्ता है और जो उप उत्पादक हैं, इनकी जब मृत्यु हो जाती है तो इन्हें अपघटन का कार्य करते हैं अपरधारी। तो ये डिकम्पोजर की तरह कार्य करते हैं और ये बिल्कुल लास्ट में रहते हैं, इनको प्रकाश नहीं मिल पाता है। तो ये आपके सेकंड आ जाएगा। निम्नलिखित में से किसमें दोनों युग्मों को सही संयोजन किया गया है? यहाँ पे युग्म दिए गए हैं, संयोजन करना है। गैसीय पोषक चक्र नाइट्रोजन सल्फर, अवसादी पोषण चक्र कार्बन और फास्फोरस। गैसीय पोषण चक्र है सल्फर है फास्फोरस है, अवसादी है कार्बन नाइट्रोजन, जो कि गलत है। ये गैसीय चक्र है कार्बन नाइट्रोजन सही है, अवसादी है सल्फर फास्फोरस, ये सही है। गैसीय यहाँ पे कार्बन सल्फर है तो ये गलत है, यहाँ पर ये बिल्कुल सही है। गैसीय चक्र कौन कौन से हैं? कार्बन है, नाइट्रोजन है। अवसादी कौन कौन सा है? सल्फर है और फास्फोरस है। ये आपको याद करना है। कई बार अवसादी चक्र में से पूछ लिया जाता है कि चार ऑप्शन दिए जाएंगे और आपसे पूछा जाएगा कि निम्न में से कौन सा अवसादी चक्र है, तो आपको ध्यान रखना है फास्फोरस और सल्फर। ठीक है, आगे चलते हैं। 2016 के पूछे गए क्वेश्चंस देखेंगे। 2016 के क्वेश्चंस में पारिस्थितिकी अनुक्रमण के दौरान जंतुओं की संख्या किसमें स्थिर रहती है? जंतुओं की संख्या और किसमें स्थिर रहती है? सेकंड है, उस समुदाय में होने वाले परिवर्तनों के कारण पर्यावरण के साम्य को स्थापित समीप होता है, पुरोगामी समुदाय कहलाती है। किसी जाति की संगठना क्रमिक और पहले से बताए जा सकने वाले परिवर्तन किसी एक क्षेत्र में होते हैं। इसकी प्राथमिक अवस्था में नया जीवीय समुदाय बहुत तीव्र गति से स्थापित होता है। तो यहाँ पे अनुक्रमण के बारे में पूछा गया है। अनुक्रमण से को लेकर कौन सा स्टेटमेंट सही है? पहले स्टेटमेंट की बात करें कि जंतुओं की संख्या और किसमें स्थिर रहती है। कभी भी यहाँ पे स्थिरता ऐसी वाली बात नहीं होगी क्योंकि यहाँ पे ग्रेजुअल डेवलपमेंट दे, देखा जाता है अनुक्रमण में। अनुक्रमण में जब यहाँ पर जीवन आता है, जीवन की शुरुआत होती है, तो जीवन की शुरुआत में सबसे पहले जो भी जातियां आती हैं वो एक अस्थायी प्रकार की होती है, हालांकि संख्या में वो अधिक होती हैं लेकिन वो अस्थिर होती है। लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे विकास चलता जाता है तो वो स्थिर होती जाती है, हालांकि उनकी संख्या में कमी आती जाती है। ठीक, तो इस प्रकार से यहाँ पे अनुक्रमण देखा गया है। तो ये स्टेटमेंट एक तरह से गलत है। सेकंड है, उस समुदाय में होने वाले परिवर्तनों के कारण जो पर्यावरण के साम्य के समीप होते हैं पुरोगामी समुदाय कहलाते हैं।
दो प्रकार के होते हैं, एक पुरोगामी और एक चरम। तो पुरोगामी जो सबसे पहले आते हैं और चरम जो सबसे बाद में आते हैं, ठीक है, इनको इंग्लिश में बोलते हैं pioneer species and climax species. Pioneer species जो कि सक्सेशन में सबसे पहले आती है, जब जीवन की शुरुआत होती है तो पायोनियर स्पीशीज से होती है और वो साम्यावस्था में बिल्कुल नहीं होती। अगर थोड़ा सा भी डिस्टर्बेंस हो तो उनके, उनके डिस्ट्रॉय होने के चांसेस काफी ज्यादा रहते हैं। उसी के साथ साथ पुरोगामी स्पीशीज के साथ साथ धीरे धीरे वृद्धि होती है और फिर बाद में आती है चरम स्पीशीज, जिसको हम बोलते हैं क्लाइमेक्स स्पीशीज, और क्लाइमेक्स स्पीशीज साम्यावस्था में जा सकती है। तो ये कहना बिल्कुल गलत है। थर्ड है, किसी जाति की संगठना में क्रमिक और पहले से बताए जा सकने वाले परिवर्तन किसी एक क्षेत्र में होते हैं। यहाँ पर ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है कि मान लीजिए कि कोई एक ऐसा एरिया है जहाँ पे सक्सेशन हुआ है, ठीक है, आप जब जाते हैं घूमने के लिए तो आप देखते होंगे खाली पड़ी जमीन पर, जब आप 10 साल पहले कभी गए होंगे तो उस खाली पड़ी जमीन पे कुछ नहीं था, लेकिन आज आप जा, जाके देखेंगे तो वहां पे आपको वृक्ष मिलेंगे, वहां पे आपको पेड़ मिलेंगे। तो इस प्रकार का अनुक्रमण आपने देखा है। तो आप ये अजम्पशन या इस अनुमान के आधार पर कि इस खाली पड़ी जमीन पर इस प्रकार का अनुक्रमण हुआ है, तो एक दूसरी खाली पड़ी जमीन पर इस प्रकार का अनुक्रमण हो सकता है। तो यहाँ पर जो भावी, जो आने वाली स्पीशीज है उसका अनुमान लगाया जा सकता है कि इस प्रकार की स्पीशीज इस अनुक्रमण में आ सकती है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है कि यहाँ पर किसी जाति की संगठना और क्रमिक और पहले से बताए जा सकने वाले परिवर्तन किसी एक क्षेत्र में होते हैं। हम बता सकते हैं, अगर मान लीजिए कहीं पे अनुक्रमण हुआ है और सेम वैसा अनुक्रमण कहीं और भी हो रहा है तो हम बता सकते हैं कि आने वाले क्या चेंजेस होंगे। एक नग्न चट्टान पर एक अग्रगामी जीव की, जीव के रूप में निम्नलिखित में से कौन आएगा? एक बिल्कुल बेयर रॉक है और वहां पे सबसे पहले क्या, क्या आएगा? लीवरवर्ट आएगा, मोस आएगा, हरित शैवाल आएगी, लाइकेन आएगी। तो सबसे पहले आएगी लाइकेन, और लाइकेन में भी कौन सी लाइकेन? पर्पटी लाइकेन भी होती है, पर्णी लाइकेन भी होती है। तो सबसे पहले आएगी पर्पटी लाइकेन, पर्पटी लाइकेन के बाद में आती है पर्णिल लाइकेन, फिर लाइकेन के बाद में आते हैं मॉसेस। तो यहाँ पे आपका आंसर आ जाएगा फोर्थ। इकोसिस्टम शब्द सबसे पहले किसने दिया है? एजी टेंसले ने, ई हैकल ने और ई वार्मिंग ने और ई ई पी ऑडम ने। तो यहाँ पर इकोसिस्टम शब्द दिया गया है एजी टेंसले के द्वारा। गहरे समुद्र में उष्ण जलीय वेंट परितंत्र में प्राथमिक उत्पादक कौन होते हैं? यहाँ पे डीप सी के बारे में पूछा गया है। डीप सी में जो हाइड्रोथर्मल वेंट्स होते हैं उनमें प्राइमरी प्रोड्यूसर क्या होते हैं? रसायन संश्लेषित जीवाणु, नील हरित शैवाल, प्रवाल भित्ति और हरित शैवाल। पहले हम बात कर लेते हैं कि हाइड्रोथर्मल वेंट्स क्या होते हैं। ये बिल्कुल एक्सट्रीम एरिया होते हैं जहाँ पे टेम्परेचर काफी ज्यादा होता है। एक्सट्रीम एरिया का मतलब या तो टेम्परेचर बहुत ज्यादा होगा जो कि असहनीय है, या टेम्परेचर बहुत ही कम होगा जो भी असहनीय है।
और ऐसी हार्श कंडीशन में आर्की बैक्टीरिया ही मिल पाते हैं। आर्की बैक्टीरिया जिन्हें हम कहते हैं आद्य जीवाणु। तो जो हाइड्रोथर्मल वेंट्स होते हैं, जैसे कि सल्फर वेंट्स हैं, तो वहां पर आपको जितनी भी हॉट स्प्रिंग है वहां पे रसायन संश्लेषित जीव मिलेंगे। तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा फर्स्ट। आर चयनित जातियों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पहला है बड़ी संख्या में बड़े आमाप वाली संतति, दूसरा है कम संख्या में छोटे आमाप वाली संतति, तीसरा है कम संख्या में बड़े आमाप वाली संतति और चौथा है बड़ी संख्या में छोटे आमाप वाली संतति। तो जब हम आर स्पीशीज की बात करते हैं, दो प्रकार की स्पीशीज होती है, आर स्पीशीज और के स्पीशीज। आर स्पीशीज की बात करें तो ये संख्या में कहीं ज्यादा होती है, लेकिन इसका इनका स्थायित्व कम होता है। जैसे कि चींटियों को आप देख लीजिए, चींटियां संख्या में ज्यादा है लेकिन उनका स्थायित्व कम है। एक आ, मौसम के बाद जैसे कि बारिश होती है उसी दौरान उनकी संख्या में वृद्धि होती है, लेकिन जब गर्मियां आती हैं या फिर और कोई मौसम आता है तो उनकी संख्या में रैपिडली कमी आ जाती है। तो इस प्रकार से जो आर स्पीशीज होती हैं ये संख्या में तो ज़्यादा होती है लेकिन इनका स्थायित्व कम होता है। उसी तरह से के स्पीशीज की बात करें तो संख्या में ये कम होती है लेकिन इनका स्थायित्व ज़्यादा होता है। तो आर सेलेक्टेड स्पीशीज के बारे में बताना है, ये बड़ी संख्या में होती हैं और छोटे आमाप वाली संतति ये होती हैं। 2019 के क्वेश्चन देखेंगे। पहला यहाँ पे दिया है किस परितंत्र में अधिकतम जैव भार होता है, बायोमास किसका सबसे ज्यादा होगा, घास स्थल का, ताल का, झील का, वन का। यहाँ पर जब हम बायोमास की बात करते हैं तो बायोमास का मतलब आप जान लीजिए, बायोमास का मतलब होता है, बायोमास मतलब ऑर्गेनिक मैटर, और ऑर्गेनिक मैटर मतलब प्रोडक्टिविटी। डायरेक्टली हम यहाँ पे किसकी बात कर रहे हैं, उत्पादकता की बात करते हैं। और सबसे ज्यादा उत्पादकता, सबसे ज्यादा प्रोडक्टिविटी इस अर्थ पे किसकी है, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट की है, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट की है, कोरल रीफ्स की है, एस्चुरीज की है, इनकी प्रोडक्टिविटी काफी ज्यादा है। तो यहाँ पर जब भी हम वनों की बात करते हैं, वनों में भी स्पेशली हम जब उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों की बात करते हैं तो उनकी प्रोडक्टिविटी सबसे ज्यादा है, क्योंकि पर यहाँ पर जो पर ट्री होता है या एक ट्री, एक ट्री पर हमको काफी ज्यादा प्रोडक्टिविटी मिलती है। तो यहाँ पे आपका आंसर क्या आ जाएगा, वन परितंत्र। सुस्पष्ट ऊर्ध्वाधर स्तरों में व्यवस्थित पादपों की अपनी लंबाई के अनुसार उपस्थित सबसे अच्छी कहाँ देखी जा सकती है? सुस्पष्ट ऊर्ध्वाधर स्तर में व्यवस्थित पादपों की अपनी लंबाई के अनुसार उपस्थित सबसे अच्छी कहाँ देखी जा सकती है? उष्णकटिबंधीय वर्षा वन, घास भूमि, शीतोष्ण वन, उष्णकटिबंधीय सवाना।
तो देखिए सवाना की बात करें तो सवाना में तो घास इतनी लंबी लंबी होती है कि वहां पे जो बड़े बड़े जानवर हैं वो भी उसमें दिख दिखाई नहीं दे पाते, तो वहां पे स्ट्रेटिफिकेशन आपको क्लियरली नहीं दिखाई देगा। तो यहाँ पे स्ट्रेटिफिकेशन तो दिखाई देगा नहीं। शीतोष्ण वन की बात करें तो यहाँ पे कॉनिफर्स होते हैं, यहाँ पे भी स्ट्रेटिफिकेशन क्लियरली नहीं दिखाई देता है। घास भूमि में भी नहीं होगा। उष्ण कटिबंधीय वर्षा वन क्षेत्रों में आपको क्लियर कट यहाँ पे वर्टिकल स्ट्रेटिफिकेशन दिखाई देगा। इस प्रकार से आपको हर्ब, शब एंड ट्री इनका एक वर्टिकल स्ट्रेटिफिकेशन क्लियर कट तरीके से दिखाई देगा, जहाँ पे सन की अवेलेबिलिटी के अकॉर्डिंग प्लांट्स का डिस्ट्रीब्यूशन भी आपको दिखाई देगा। तो आपका आंसर होगा यहाँ पे फर्स्ट। 2021 का क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित आंकड़ों में किस का किस प्रकार का पारिस्थितिकी पिरामिड प्राप्त किया जाएगा? द्वितीयक उपभोक्ता यहाँ पे लिखा हुआ है 120 ग्राम, प्राथमिक उपभोक्ता है साठ ग्राम, प्राथमिक उत्पादक है यहाँ पे 10 ग्राम। तो पहला लिखा हुआ है संख्या का सीधा पिरामिड, जैव भार का सीधा पिरामिड, ऊर्जा का पिरामिड और जैव मात्रा का उल्टा पिरामिड। पहले तो ये बात क्लियर कर लेते हैं कि यहाँ पे क्योंकि सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी पे, सेकेंडरी प्रोड्यूसर पे, सॉरी कंज्यूमर पे लिखा हुआ है 120 ग्राम, प्राइमरी पे लिखा हुआ है 60 ग्राम और, और प्राथमिक उत्पादकता, प्राथमिक उत्पादक का मतलब प्राइमरी प्रोड्यूसर, उस पे लिखा हुआ है 10 ग्राम। तो ये बायोमास के बेसिस पर यहाँ पर ये आंकड़े दिए गए हैं। तो जो ऊर्जा का है इसको तो हटा दीजिए, संख्या को भी हटा दो। अब ये किसको बता रहा है? प्राथमिक उत्पादक यहाँ पे 10 ग्राम है, फिर यहाँ पे उत्पादक 10 ग्राम है और उपभोक्ता यहाँ पे 60 ग्राम है, उपभोक्ता यहाँ पे 60 ग्राम है और फिर द्वितीयक उपभोक्ता यहाँ पे 120 ग्राम है। तो ये उल्टा पिरामिड है पहली बात तो, तो ये सीधा पिरामिड भी नहीं है, ये है उल्टा पिरामिड। तो आपका आंसर हो जाएगा फोर्थ। अब इसके बाद में 22 क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा पारिस्थितिकी पिरामिड सामान्यतः उल्टा होता है? एक वन में जैव भार का पिरामिड, एक समुद्र जैव भार का पिरामिड, घास भूमि में संख्या का पिरामिड और ऊर्जा का पिरामिड। यहाँ पे पूछा गया है कि सामान्यतः उल्टा पिरामिड, सामान्यतः उल्टे पिरामिड के बारे में यहाँ पे पूछा गया है। उल्टा पिरामिड होता है एक वन में जैव भार का पिरामिड, एक समुद्र में जैव भार का पिरामिड, घास भूमि में संख्या का पिरामिड, ऊर्जा का पिरामिड। तो समुद्र की जब भी बात करते हैं तो समुद्र के जितने भी पिरामिड हैं इसमें बायोमास का पिरामिड उल्टा ही होता है, ये हमेशा इन्वर्टेड होता है। तो आपका आंसर होगा सेकंड। एक परितंत्र में सकल प्राथमिक उत्पादकता, अच्छा ये क्वेश्चन पढ़ने से पहले मैं एक और बात बता देती हूँ कि सेम यही क्वेश्चन इस साल भी पूछा गया है, 2021 में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है। आगे चलेंगे, एक परितंत्र में सकल प्राथमिक उत्पादकता और नेट प्राथमिक उत्पादकता के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? सकल प्राथमिक उत्पादकता और नेट प्राथमिक उत्पादकता एक ही अभिन्न है। सकल प्राथमिक उत्पादकता और नेट प्राथमिक उत्पादकता के बीच कोई संबंध नहीं है।
सकल प्राथमिक उत्पादकता सदैव नेट प्राथमिक उत्पादकता से कम होता है, जबकि ये गलत है। और सकल प्राथमिक उत्पादकता सदैव नेट प्राथमिक उत्पादकता से अधिक होता है। तो ये सही है कि ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी तो हमेशा ज्यादा होती है नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी से। तो इसको अब मैं ज़्यादा समझाऊंगी नहीं क्योंकि मैंने आपको कई बार इस पर बेस्ड क्वेश्चन बता दिए गए हैं और आपको ये भी बता दिया कि ग्रोस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी क्या होती है और नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी भी क्या होती है। तो इसमें आपका आंसर आ जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट है घास भूमि परितंत्र में पोषी स्तर के साथ जातियों के सही उदाहरण को सुमेलित करना है। यहाँ पे लिखा है चतुर्थ पोषी स्तर कौवा, द्वितीयक पोषी स्तर गिद्ध, प्रथम पोषी स्तर खरगोश, तृतीयक पोषी स्तर घास। मैच कर लेते हैं। ये तो हमको पता है कि प्रथम पोषी स्तर क्या होगी, घास होगी। तो यहाँ पे इसकी शुरुआत किससे करेंगे हम, प्रथम पोषी स्तर की शुरुआत किससे करेंगे, सी में आ जाएगा आपके यहाँ पे फोर्थ। सी में फोर्थ किसमें आ रहा है, इसके अंदर आ रहा है। अब देखिए केवल सी में फोर्थ इसके अंदर, वो बहुत कॉमन सेंस वाली बात है ये कि प्रथम पोषी स्तर घास ही होगा। और ये पहली मैचिंग से ही मुझे लग रहा है कि पूरा क्वेश्चन का आंसर बन रहा है। तो एक बार बता देती हूँ मैं कि ए में आ रहा है आपके सेकंड, जो ए है ये गिद्ध, ये चतुर्थ पोषी स्तर है। और बी में आ रहा है थर्ड, बी में थर्ड मतलब द्वितीयक पोषक स्तर है यहाँ पे खरगोश, और तृतीयक पोषक स्तर है कौवा। तो इस प्रकार से ये यहाँ पे 24 क्वेश्चंस हैं और इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने के बाद अब आप खुद भी इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। और यहाँ पर हमने दो चैप्टर कंप्लीट किए हैं। पहला चैप्टर है आपके इसका ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन और सेकंड चैप्टर है इकोसिस्टम। अब दो चैप्टर हमारे और बचते हैं जिसमें आपके बायोडाइवर्सिटी एंड कंजर्वेशन आता है और फोर्थ चैप्टर है एनवायरमेंटल इश्यूज। इन दोनों चैप्टर के जो क्वेश्चंस हैं ये हम नेक्स्ट क्लास में सॉल्व करेंगे, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस। तो आज की क्लास में इतना ही, थैंक यू.